Hello viewers, welcome back to my channel. आज हम एक ऐसी चीज़ का रिव्यू करने वाले हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है और सर्दी आने वाली है तो sardiyo m गर्म पानी है हर किसी को चाहिए होता है और गर्म पानी बगैर हम कुछ भी काम नहीं कर सकते हैं। ठंडे पानी से हमें ठंड लगती है तो गर्म पानी करना हमारी ज़रूरत हो जाती है sardiyo के अंदर। तो sardiyo m हमें गर्म पानी करने के लिए तो गीज़र का इस्तेमाल करते हैं या फिर हम घरेलू गैस जो होती है उसके ऊपर हम गर्म पानी करते हैं या फिर हम चूल्हे लकड़ियों का यूज़ करते हैं। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी चीज़ का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ जिससे आपको इन सभी झंझट से छुटकारा मिल जाएगा और आपका बिजली का बिल भी बचेगा और आपकी जो पानी गर्म करने में हमें पंद्रह मिनट बीस मिनट लगते हैं वो पानी हमारा पाँच दस मिनट के अंदर ही गर्म होके तैयार हो जाएगा, वो भी एकदम बिल्कुल बेसिक और देसी तरीके से। और उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, ज़्यादा लकड़ी भी नहीं चाहिए, सिर्फ थोड़े से कचरे से आपका पानी गर्म हो जाएगा। तो ये है हमारा देसी गीज़र जो कि लोहे का बना है और ये बहुत ही ज़्यादा मतलब काम आने वाला है आपके sardiyo के अंदर। ये देखिए इसके अंदर ये एक कीमा लगा हुआ है जिसके अंदर से आप इसमें ठंडा पानी डाल लेंगे और ये पानी इस नाली के ज़रिए जो पाइप लगा हुआ है इस पाइप के ज़रिए पानी इस टैंक के अंदर आएगा। और ये टैंक है जो बाहर से बिल्कुल मजबूत है, लोहे का बना हुआ है। इसके ऊपर ये चिमनी लगी हुई है और ढक्कन भी बोल सकते हैं आप इसे। तो ये ढक्कन भी लगा हुआ है, इसको साइड करके ये देखिए मैं अंदर आपको दिखाती हूँ। इसके अंदर से ये खाली है जहाँ पर हम आग जलाएंगे और ये जो साइड में जो मोटी ये है परत, इसके अंदर जाकर पानी स्टोर होगा गर्म होने के लिए। और नीचे वो जाली लगा रखी है, उस जाली के अंदर हम आग जलाएंगे, उसके अंदर आग लगेगी तब जाकर ये जो पानी है इसके अंदर गर्म होगा। अंदर बिल्कुल खाली है अंदर से और इसके अंदर सिर्फ एक जाली ही लगी हुई है। और ये देखिए इसकी बाहर की परत मोटी है जो कि गर्म नहीं होगी और ये इसके अंदर इस तरह से ढक्कन लग जाएगा और जो धुआं होगा आग का वो इस दस्ते के ज़रिए बाहर निकल जाएगा, जैसे चिमनी के जैसे बना हुआ है। और ये बाहर से बिल्कुल मजबूत है। और ये इधर नाली है, इस नाली में से होके गर्म पानी बाहर आएगा। हम यहाँ से पानी डालेंगे ठंडा और ये पानी इस टैंक के अंदर गर्म होकर और इधर से ये इस नाली से जो ये पाइप लगी हुई है इससे ये पानी गर्म पानी बाहर आएगा। इस तरह से ये पूरा पानी इसमें बाहर आ जाएगा। और इसके अंदर 25 लीटर पानी आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। 25 लीटर पानी की कैपेसिटी है इसकी। और इसकी परत भी काफ़ी मोटी है, हमने इसे कलरफुल लिया है, आप बिना कलर का भी ले सकते हैं। इसमें प्राइस का थोड़ा ऊपर नीचे हो जाएगा, जैसे कलर वाला थोड़ा महंगा है और बिना कलर का थोड़ा सा सस्ता पड़ेगा आपको। तो इसे हमने 2500 रुपये में परचेस किया है पुष्कर से। अगर आप अजमेर में रहते हो तो आपको पता होगा कि पुष्कर कहाँ पर है, और अगर आप अजमेर से बाहर हो, राजस्थान से बाहर हो, तो मैं लिंक डाल दूँगी पुष्कर का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं कि ये पुष्कर में मिलेगा। और ये हमें मतलब बहुत ही अच्छे दाम पर मिल गया है और इस तरह की चीज़ें इजीली मिलती नहीं है और ये किसी ने देसी तरीका ईजाद किया है, जैसे लाइट का, इलेक्ट्रिसिटी का बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है अभी और घरेलू गैस भी बहुत ज़्यादा महँगी हो चुकी है तो पानी गर्म करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है और समय भी बहुत लगता है। तो काफ़ी जैसे घर में हम अगर पाँच छः मेंबर हो या दस मेंबर भी हो तो इसमें आप कंटिन्यू पानी गर्म कर सकते हैं। आप यहाँ से पानी ऊपर से डालिए और ये इधर गर्म होकर और पाइप के ज़रिए ये बाहर निकल जाएगा पानी और ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, हमें बहुत अच्छा लगा है, इसलिए मैं, हम आपके साथ इसका रिव्यू शेयर कर रहे हैं। ये काफ़ी अच्छा है sardiyo के हिसाब से तो आप भी इसे परचेस कर सकते हैं। पुष्कर से लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहाँ से देखिए और देखिए मैं आपको इसका फुल रिव्यू करके बताती हूँ पानी गर्म करके। ये देखिए हमने इसमें पानी गर्म किया था और इसमें आपको ज़्यादा कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा कचरा चाहिए होता है, घर का जो कचरा होता है सूखा कचरा, उससे हम इसमें पानी गर्म कर सकते हैं। सूखा कचरा इसके अंदर डालिए और ये देखिए इस तरह से आग जला दीजिए अंदर। तो एक तरफ हम यहाँ पे पानी डालेंगे ठंडा और ये पानी गर्म होकर इधर से गर्म पानी निकलेगा बाहर। ये देखिए काफ़ी गर्म है और इसमें भाप भी निकल रही है, शायद आपको नज़र ना आए, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म पानी है ये और ये बहुत जल्दी गर्म हो जाता है इसके अंदर पानी। और ये प्रोडक्ट हमें काफ़ी पसंद आया, इसलिए हमने इसका रिव्यू आपके साथ शेयर किया है। तो ये एक ऐसा देसी गीजर है, ऐसा DesiGujad है जो कि आपका बिजली का बिल भी बचाएगा और आपका समय भी बचाएगा और जल्द से जल्द आपके पानी को गर्म भी कर देगा। और मेरी वीडियो आपको पसंद आई है, अगर ये रिव्यू आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए। And thank you for watching. मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।